तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सेहत से भरपूर कटोरी। जी हाँ, ये एक कटोरी अगर सर्दियों में आपने चार बार भी खा ली ना तो पूरी सर्दी आपकी कई सारी परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। सर्दी, खांसी, हड्डियों में कटकट, अनिद्रा हो या खून की कमी हो, बच्चे हो या बड़े, कोई भी इसको खा सकता है। इसको बनाना बहुत आसान है और खाने में इतनी टेस्टी है कि आप सारी कटोरी यूं ही चट कर जाएंगे। तो चलिए बिना देर करे वीडियो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें जो चीज़ चाहिए वो है दूध। तो आपको मलाई निकला हुआ दूध लेंगे तो बहुत बढ़िया है। लो फैट milk का यूज़ करेंगे। यहाँ पर हम डिपेंड करता है कि आप कितना बना रहे हैं। तो मैंने यहाँ पर 300 ग्राम दूध का यूज़ किया है, कम ज़्यादा आप आपके हिसाब से कर सकते हैं। दूध को उबलने के लिए रख देना है। आज हम जिस चीज़ का यूज़ करेंगे वो है ये ये चिपचिपी सी चीज़ आपने शायद देखी भी होगी। इसको बोलते हैं हलीम सीड्स, कहीं कहीं पर इसको हलीमा भी बोला जाता है। ये इस तरह से चिपचिपा होता है साबूदाने के जैसा। तो हमें क्या करना है, इसको पानी डाल करके भिगो देना है। अलीफ सीड्स भी इंग्लिश में इसको बोला जाता है। ये न्यूट्रिशंस का पावर हाउस इसको कह सकते हैं। आप देख सकते हैं ड्राई ये इस तरह के बीज दिखते हैं। आप कोई भी ग्रॉसरी शॉप पर, किसी भी किराने की दुकान पर जाकर इसको आसानी से ले सकते हैं। ऑनलाइन भी आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। हमने इसको पानी डालकर 15-20 मिनट पहले भिगोकर रख देना है। अभी देखिए यहाँ पर क्या करना है, ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम और यहाँ पर लिए हैं मैंने थोड़े से कोकोनट, जो ड्राई वाला कोकोनट होता है उसका कतरन ले ली है। बादाम, काजू और जो फाइबर ढेर मात्रा में होता है कोकोनट में, है ना। तो इन चीज़ों को ले लेना है। ये एक तो गर्म इनकी तासीर होती है तो ये गर्मी तो करते ही है सर्दी में, साथ में विटामिन, फाइबर, प्रोटीन ढेर सारे होते हैं जो हमारे शरीर को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाते हैं। अभी देखिए उनको रोस्ट करके निकाल लिया है। यहाँ पर मैंने ले लिया है थोड़ा सा 2-3 चम्मच गुनगुना दूध, उसमें थोड़ा सा केसर डाल देना है और केसर डाल करके मैं इसमें रख दूंगी। केसर में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है, साथ ही साथ में इसकी तासीर गर्म होती है। अभी यहाँ पर मैंने ले लिया है खजूर। तो यहाँ पर मैंने बीज वाले खजूर ले लिए हैं। आपको इनको धो लेना है और धोने के बाद हमें क्या करना है, इनको बीज निकाल लेना है। हम यहाँ पर गुड़ या चीनी का यूज़ नहीं कर रहे हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए, क्योंकि खजूर जो होता है सर्दियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। खून की कमी, नींद की प्रॉब्लम इससे दूर होती है और अगर किसी को शुगर वगैरह की प्रॉब्लम है तो वो भी इसको बनाकर खा सकते हैं। तो इस तरह से हमें इनको कट कर लेना है और हम मीठे की जगह में हम खजूर को यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर दूध हल्का सा उबलने लग गया है, तो जो केसर वाला दूध हमने बनाया था उसे इसमें डाल देना है।
करेंगे इसको हल्का सा उबलने देना है, जिससे कि जो केसर के सारे जो गुण हैं वो दूध में अच्छे से चले जाएं। साथ ही साथ इसकी रंगत और खुशबू भी दूध में आ जाएगी। अभी यहाँ पर देखिए हल्का सा दूध में इसका कलर आने लग गया है, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगी खजूर। खजूर को पकने में हल्का सा टाइम लगता है, तो हम यहाँ खजूर मिला करके इनको उबलने देंगे। जब तक ये उबलेगा तब तक मैं क्या करूँगी, जो मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए थे उसमें मखाने भी ऐड कर दूँगी और उसको हमें पीस लेना है। ड्राई फ्रूट्स आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई चीज़ आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और बस इनको हमें दरदरा सा पीस लेना है। यहाँ पर देखिए दूध हमारा हल्का सा उबलने लग गया है, हल्के हल्के से इसमें से उबाल आने लग गए हैं। आपको ध्यान रखना है कि मोटे तले का कढ़ाई वगैरह लेना है। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जायफल। जायफल बहुत ही ज़्यादा गर्म इसकी तासीर होती है, सर, सर्दियों में जो सर्दी की खांसी की प्रॉब्लम होती है वो इससे नहीं होगी। साथ ही बहुत बढ़िया इसका टेस्ट होता है। उसके साथ ही मैं ले रही हूँ दालचीनी। अगर सर्दियों में कफ की, गले में जलन वगैरह की आपको प्रॉब्लम है तो दालचीनी उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। साथ ही साथ दालचीनी का जो टेस्ट होता है बहुत बढ़िया होता है और इसकी तासीर भी गर्म होती है, तो सर्दियों में हमें ये गर्माहट पहुंचाती है। दोनों चीज़ों को मिला दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर इलायची भी ऐड कर सकते हैं अच्छे फ्लेवर और खुशबू के लिए, बट मैंने यहाँ पर इलायची को स्किप कर दिया है क्योंकि मैंने यहाँ पर दालचीनी डाली है। सबको बढ़िया से मिक्स कर लेना है। हल्का सा उबाल आने के बाद जो ड्राई फ्रूट्स हैं उनको दरदरा करके इसमें डाल देना है। अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स स्किप भी कर सकते हैं, पर ड्राई फ्रूट्स में भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशियस वैल्यूज़ होती हैं, प्रोटीन फाइबर होता है जो हमारी बॉडी को, आंखों के, बालों के लिए, हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो डालकर उबाल लेना है। देखिए इसमें भी हल्का सा उबाल आने लग गया है, सारी चीज़ें थिक होने लग गया है हमारा दूध। तो अब इस स्टेज पर आकर मैं डाल दूंगी अपने ये हलीम सीड्स। कहीं कहीं पर इसको हलीमा या सगा या अलीफ सीड्स बोला जाता है। ये ना इसमें भरपूर मात्रा में बी ट्वेल्व होता है, खून की कमी, अनिद्रा इससे बहुत जल्दी से दूर हो जाती है और इसमें आयरन, फाइबर, ढेर सारे ऐसी वैल्यूज़ होती हैं जो कि हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं, खासकर सर्दियों में। तो इसको डालते ही देखिए दूध अच्छा सा थिक हो गया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा थिक लगे तो आप थोड़ा बहुत और दूध इसमें ऐड कर सकते हैं। ये लम्स जैसे बन जाते हैं क्योंकि ये चिकना होता है, तो इसको बढ़िया से पहले हमें मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अब हमें इसको उबलने देना है। अगर आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है ना तो आप इसमें गुड़ का यूज़ भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पर गुड़ का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैंने यहाँ पर डाल दिए थे खजूर। अच्छे से जब ये उबल जाएगा ना, जब बढ़िया से उबल जाएगा, हल्की सा खुशबू इसमें से आने लग जाएगी, तो अब हमें इसको गर्मा गर्म ही सर्व कर लेना है। रोज़ आप अगर इसकी एक कटोरी खाते ना सर्दियों में, आपकी हड्डियों की प्रॉब्लम, आंखों की, बालों की प्रॉब्लम तो दूर होगी। और अगर रोज़ नहीं हो सकता है तो आप हफ्ते में इसको एक बार ज़रूर से खाइएगा, बच्चे बड़े सभी खाइएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.